Hello students, ELECTRICITY chapter के लास्ट लेक्चर में हमने प्रतिरोध और प्रतिरोधकता पढ़ा था, यानी कि हमने रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी डिटेल में स्टडी किया था। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है resistance of a system of resistors, प्रतिरोधकों के निकाय का प्रतिरोध। दो तरह से प्रतिरोधकों को किसी सर्किट में जोड़ा जा सकता है, इस तरह से श्रेणी क्रम में यानी सीरीज कॉम्बिनेशन में, या इस तरह से पार्श्व क्रम में यानी पैरेलल कॉम्बिनेशन में। We will start with the first one, resistors in series combination, श्रेणी क्रम संयोजन। इसके लिए हमें एक क्रियाकलाप यानी एक्टिविटी करनी होगी। हम एक सर्किट बनाएँगे जिसमें एक बैटरी, एक एमीटर, एक प्लग कुंजी यानी प्लग की और अलग-अलग प्रतिरोध के तीन रेजिस्टर सीरीज में लगे होंगे। हम कैसे कह सकते हैं कि ये रेजिस्टर्स सीरीज में लगे हैं? हम ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि ये एक के बाद एक जुड़े हुए हैं, ना कि किन्हीं अलग-अलग पाथ्स पे जुड़े हैं। अब हम प्लग की यानी कुंजी को इंसर्ट करते हैं और एमीटर की रीडिंग को नोट कर लेते हैं। मान लीजिए कि एमीटर की रीडिंग एक एम्पियर है। अब हम एमीटर को रेजिस्टर R1 और R2 के बीच लगाते हैं और पाठ्यांक को यानी रीडिंग को दोबारा नोट करते हैं। इसी तरह से रेजिस्टर R2 और R3 के बीच रखकर भी एमीटर की रीडिंग को फिर से नोट करते हैं। वी विल नोटिस कि हर बार करंट एक ही एम्पियर होगा। तो हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि सर्किट के हर एक पॉइंट पर करंट कांस्टेंट है। यह हमें बताता है कि जब प्रतिरोधक सीरीज में होते हैं तब करंट का फ्लो समान होता है। आइए अब हम कुछ और करके देखते हैं। पहले रेजिस्टर R1 की शुरुआत से लेकर तीसरे रेजिस्टर R3 के अंत तक एक वोल्टमीटर जोड़कर देखते हैं। अब प्लग कुंजी को फिर से इंसर्ट करते हैं और वोल्टमीटर की रीडिंग को नोट करते हैं। हम इस रीडिंग को V से प्रदर्शित करते हैं। अब इस वोल्टमीटर को निकालकर हम तीनों प्रतिरोधकों R1, R2 और R3 के साथ अलग-अलग वोल्टमीटर जोड़ते हैं और तीनों वोल्टमीटर की रीडिंग को नोट करते हैं। अब हम नोटिस करते हैं कि विभवांतर यानी potential difference across each resistor is different. Consider them to be V1, V2 and V3 respectively for resistor R1, R2 and R3.
हमें प्रयोग के दौरान यह भी पता चलेगा कि V1, V2 और V3 के मान को जब जमा किया जाता है तो वो कुल V के बराबर आता है। We can write V is equal to V1 plus V2 plus V3. Now according to Ohm's law, V is equal to IR and this equation is for the whole circuit. यह यहाँ पर समीकरण प्राप्त हुआ है वो पूरे विद्युत सर्किट के लिए है। अब हम कोशिश करेंगे कि ओम्स लॉ को सेपरेटली सभी रेजिस्टर्स R1, R2 और R3 के लिए अप्लाई करके देखें। So V1 is equal to I into R1, V2 is equal to I into R2 and V3 is equal to I into R3. अब हम अपनी जो पहली इक्वेशन है V is equal to V1 plus V2 plus V3 में V1, V2 और V3 की वैल्यूज को पुट करेंगे। इस प्रकार हमें मिलेगा IR is equal to IR1 plus IR2 plus IR3. On dividing both sides by I, we get R is equal to R1 plus R2 plus R3. We can rewrite this equation as RS is equal to R1 plus R2 plus R3. RS हमने इसलिए लिखा है क्योंकि ये जो हमने रेजिस्टेंस निकाला है ये एक सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए लगा निकाला है, इसलिए हम S लिखते हैं। तो हमने देखा कि जब प्रतिरोधकों को सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ा जाता है यानी श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो कुल प्रतिरोध जो है बढ़ जाता है। अब हम कंक्लूड कर लेते हैं कि जब भी रेजिस्टर्स को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो उस सर्किट में से फ्लो होने वाला करंट जो है समान रहता है, लेकिन उन रेजिस्टर्स के अक्रॉस जो विभवांतर यानी पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो अलग-अलग होता है। नेक्स्ट अब हम आते हैं प्रतिरोधकों का पार्श्व क्रम संयोजन यानी पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स पर। पहले वाले सर्किट के विपरीत अब हम रेजिस्टर्स को एक के बाद एक पथ पर ही जोड़ने के बजाय तीन अलग-अलग पाथ्स पर ज्वाइन करते हैं, इस तरह से। अब हम प्लग कुंजी यानी की को इंसर्ट करके अपनी एक्टिविटी को शुरू करते हैं और वोल्टमीटर की रीडिंग को नोट करते हैं। इस सर्किट में हमारे पास पार्श्व क्रम यानी पैरेलल में जुड़े तीन रेजिस्टर्स हैं। हम कैसे कह सकते हैं कि ये पैरेलल में जुड़े हैं? हम ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि इनका स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट कॉमन है। चलिए इन स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट को हम नाम देते हैं एक्स और वाई।
यहाँ हम देख सकते हैं कि तीनों रेजिस्टर्स R1, R2 और R3 एक कॉमन पॉइंट से जुड़े हुए हैं। दो प्लेसेस पर X and Y. याद रखें, पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर हमेशा दो पॉइंट्स के बीच मेजर किया जाता है। अगर दो पॉइंट्स कॉमन है तो इसका मतलब है कि सभी रेजिस्टर्स R1, R2, R3 में पोटेंशियल डिफरेंस समान होगा। अगर आप सर्किट को ध्यान से देखें तो आप पाएँगे कि पॉइंट्स X और Y ना सिर्फ रेजिस्टर्स के लिए कॉमन है बल्कि बैटरी के लिए भी कॉमन है। तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी के अक्रॉस V volts है तो हर एक रेजिस्टर के अक्रॉस V volts ही होगा। आप एक वोल्ट मीटर ले सकते हैं और हर एक रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कर सकते हैं। आप देखेंगे कि अगर सर्किट में बैटरी का पोटेंशियल 6 वोल्ट्स है तो हर एक रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 6 वोल्ट्स ही होगा। अब हर एक रेजिस्टर के अक्रॉस करंट क्या होगा? सर्किट में फ्लो होने वाला करंट को हम I consider कर लेते हैं। तो R1 में फ्लो होने वाला करंट कितना होगा? चलिए R1 के साथ एक एमीटर को सीरीज में जोड़कर करंट I पता करते हैं। इस तरह हम दूसरे और तीसरे प्रतिरोधक के साथ भी बारी-बारी से एमीटर को जोड़कर करंट I2 और I3 का पता करते हैं। इस प्रकार जो टोटल करंट I इस सर्किट में फ्लो कर रहा है वो I1, I2 और I3 के जोड़ के बराबर है। So we can write I is equal to I1 plus I2 plus I3. But what do we want? हम यहाँ कहाँ कहाँ जाना चाहते हैं? We want to measure resistance in parallel. So applying Ohm's law for the whole circuit, we can write I is equal to V upon RP. RP हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें रेजिस्टेंस इन पैरेलल मेजर करना है। हमें पैरेलल सर्किट बनाया है रेजिस्टर्स का, इसलिए हम P parallel से लेते हैं। अब हम ओम्स लॉ अप्लाई करेंगे इंडिविजुअली अलग-अलग प्रतिरोधक पर। तो हमारा current I1 is equal to V upon R1, I2 is equal to V upon R2 and I3 is equal to V upon R3. जैसा कि मैंने पहले कहा, पहले हमने ओम्स लॉ को पूरे सर्किट पर अप्लाई किया और फिर सभी सर्किट्स पर इंडिविजुअली अप्लाई किया। अब हम I is equal to I1 plus I2 plus I3 में वैल्यूज पुट करेंगे और हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो मिलेगी V upon R P is equal to V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. On dividing both sides by V, we get 1 upon RP is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3. So this is the relation between overall resistance and the individual resistances. So we conclude that overall resistance decreases when the resistors are connected in parallel. अब हम इस निष्कर्ष पर पहुँच गए कि जब प्रतिरोधकों को पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है तो कुल प्रतिरोध घट जाता है।
Resistance in series and resistance in parallel, इस कॉन्सेप्ट में आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलो हम एक एग्जाम्पल की सहायता से इसे और ज़्यादा समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि दो सर्कस स्टॉल्स बिल्कुल एडजेसेंट हैं, एक दूसरे के साइड पे हैं। दोनों स्टॉल्स पर तीन तरह के टिकट्स मिलते हैं, मतलब उनके तीन रेट हैं, दस रुपये का, बीस रुपये का और तीस रुपये का। फर्स्ट सर्कस स्टॉल ने एक ही रूट पर तीन काउंटर्स बनाए हुए हैं और जो सेकंड सर्कस है वहाँ पर तीन रूट्स पर तीन डिफरेंट स्टॉल्स बनाए गए हैं टिकट के लिए। अब आप खुद ही समझ सकते हैं कि कौन से वाले सर्कस पे आने वालों को ज़्यादा हिंड्रेंस होगा। सर्कस के पहले स्टॉल में हिंड्रेंस ज़्यादा है क्योंकि तीनों काउंटर्स टिकट के एक ही लाइन में हैं और दूसरे स्टॉल में हिंड्रेंस कम है क्योंकि तीन रूट्स पे तीन टिकट के काउंटर बनाए गए हैं। फर्स्ट सर्कस ने सीरीज वाले कॉन्सेप्ट को एनहांस किया है और सेकंड सर्कस ने काउंटर्स को पैरेलल में प्लेस किया है। Now you have understood why resistance increases when the resistors are placed in series and resistance decreases when they are placed in parallel. अब आप समझ गए होंगे कि प्रतिरोधकों के श्रेणी क्रम संयोजन में प्रतिरोध बढ़ क्यों जाता है और जब उन्हें पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रतिरोध घट जाता है। बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो के साथ। Thank you, have a nice day.